नमस्कार दोस्तों, Multibaggers Point यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों संडे का दिन है और आपके लिए हिस्टोरिकल ब्रेकआउट वाले स्टॉक्स का वीडियो लेकर मैं आ चुका हूं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा, हमारी कंसिस्टेंसी के लिए दोस्तों एक लाइक तो बनता ही है। तो सबसे पहले दोस्तों स्टॉक का नाम है संवर्धन मदरसन सुमी। दोस्तों वन फोर्टी रुपीज़ के आसपास का प्राइस है और अगर आप देखेंगे तो ये अपने all time high fifty two week high zone के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है। काफ़ी अच्छी बात है। अगर दोस्तों आप देखेंगे तो ये शुक्रवार को ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ और उसी दिन दोस्तों मैंने सुबह में ये वाला चार्ट आपके सामने पोस्ट किया था और आप देखिए हिस्टोरिकल ब्रेकआउट ऑलरेडी हो चुका है। वैसे तो दोस्तों एटी सिक्स रुपीज़ से इसको हम ट्रैक करते आ रहे हैं। बाय the way दोस्तों ये हमारा ही telegram चैनल है, लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, अवश्य ज्वाइन कर लीजिएगा। तो एटी सिक्स रुपीज़ वाला स्टॉक आपके सामने दोस्तों ऑलरेडी सेवेंटी परसेंटेज के आसपास रिटर्न दे चुका है। लेकिन दोस्तों कहानी यहाँ पर ख़त्म नहीं होती है, यहाँ से नई कहानी की शुरुआत भी हो सकती है, क्योंकि टेक्निकल चार्ट अगर आप देखेंगे मदरसन का तो सबसे पहले दोस्तों 2018 में स्टॉक ने ये हाई लगाया था 140 के आसपास का, 130 के आसपास का। उसके बाद में 2021, 22 और अब जाकर के दोस्तों 24 में सबसे पहले तो आप देखेंगे तो यहाँ पर एक बड़ी सी ब्रेकआउट की कैंडल बनी है, क्लोजिंग हुआ है, वीकली टाइम फ्रेम की जो कैंडल है काफ़ी अच्छी बनी है, तो मेरे हिसाब से काफ़ी ब्यूटीफुल इसका चार्ट स्ट्रक्चर है। वैसे दोस्तों यहाँ से इसको हम ट्रैक करते आ रहे हैं और आपके सामने ही है दोस्तों, वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट हुआ है। अच्छी बात क्या है दोस्तों, रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन किया है, तो वन ट्वेंटी रुपीज़ के नीचे ये स्टॉक खिसकना नहीं चाहिए, अदरवाइज इसका चार्ट स्ट्रक्चर खराब हो जाएगा। बाकी दोस्तों ये जो स्टॉक है लिस्ट हुआ था करीब करीब 1999 में और शायद इसके भी पहले लिस्ट हुआ होगा, लेकिन डेटा अभी तक यहीं पर है। तो आप देखेंगे दोस्तों 25 ईयर्स में ये पहली बार स्टॉक वन फोर्टी रुपीज़ के आसपास क्लोज हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ से दोस्तों स्टॉक जो है आप सबसे पहले तो आप देखिए इसका जो लोअर पॉइंट है ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ का है, तो यहाँ से दोस्तों हंड्रेड रुपीज़ का तो गैप वैसे ही बनता है। तो अगर इसका टारगेट निकालते हैं तो टू ट्वेंटी का तो टारगेट ऐसे ही निकल जाएगा, टू ट्वेंटी, टू फोर्टी का। तो आप अपने हिसाब से इसको रडार पर रखिएगा। कहना चाहूँगा दोस्तों मैं SEBI registered एक्सपर्ट नहीं हूँ, यहाँ पर किसी भी प्रकार की कोई भी रिकमेंडेशन नहीं मैं दे रहा हूँ आपको, सिर्फ और सिर्फ लर्निंग के लिए, educational पर्पस के लिए ही सारी बातें ये हैं बता रहा हूँ। दूसरा जो स्टॉक है दोस्तों, शेयर का नाम है सारे गामा इंडिया लिमिटेड। दोस्तों फंडामेंटल्स बेशक आपको अच्छे लग सकते हैं, खराब लग सकते हैं किसी स्टॉक के, लेकिन जनरली मैं चार्ट स्ट्रक्चर को ही फॉलो करता हूँ। फोर एटी रुपीज़ के आसपास का प्राइस है और यही दोस्तों इसका ऑल टाइम हाई 52 वीक हाई भी रहने वाला है। सारे गामा की बात करते तो ये वाला चार्ट भी मैंने शुक्रवार के दिन ही पब्लिश किया हुआ था और इस पर्टिकुलर स्टॉक को हम 400 से ट्रैक करते आ रहे हैं। तो आपके सामने दोस्तों स्टॉक 20% ऑलरेडी इंक्रीज हो चुका है। माफ़ी चाहेंगे दोस्तों, इसका ऑल टाइम हाई है 540, 550 के अराउंड, लेकिन दोस्तों ये हिस्टोरिकल ब्रेकआउट तो है, क्योंकि आप देखिए बहुत लंबे अरसे के बाद में स्टॉक ने 2020 से एक नई रैली की शुरुआत की थी। उस समय पर प्राइस था दोस्तों इसका अस्सी रुपये, एटी रुपीज़ से स्टॉक आपके सामने दोस्तों ऑलरेडी फाइव एक्स हो चुका है और उसके बाद में जाकर के फाइव एक्स भी नहीं, सिक्स एक्स शायद सिक्स या सेवन एक्स हो चुका है और उसके बाद में स्टॉक नीचे आता है और यहाँ पर दोस्तों एक कप पैटर्न बनाता है और ये कप पैटर्न भी दोस्तों काफ़ी लंबा टाइम लेता है। 2022 से 2024 दो से ढाई साल के समय के बाद में सबसे पहले यहाँ पर ब्रेकआउट देता है फाइव, फोर फिफ्टी के ऊपर। स्टॉक ने यहाँ पर भी अटेम्प्ट दिखाया था मिडल में, लेकिन वो पॉसिबल नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पर कैंडल भी आप देख सकते हैं, बॉडी देख सकते हैं और नीचे में वॉल्यूम भी देख सकते हैं, जो कि हमको हिंट देता है कि अच्छा सा ब्रेकआउट हुआ है। इसका अभी अगला रेजिस्टेंस होने वाला है फाइव हंड्रेड, फाइव फिफ्टी के अराउंड, लेकिन स्टॉक जो है काफ़ी अच्छा लग रहा है और ऑब्वियसली दोस्तों इस वाले लेवल के नीचे क्लोजिंग होता है तो इसका चार्ट स्ट्रक्चर ख़राब हो जाएगा। तो बाकी दोस्तों ये जो स्टॉक है आप अपने रडार पर रख सकते हैं। एक बार ये 550 के लेवल के ऊपर क्रॉस हो गया तो काफ़ी उम्मीद है दोस्तों ये जो स्टॉक है बहुत अच्छी रैली भी दिखा सकता है। कहना चाहूँगा दोस्तों SEBI registered एक्सपर्ट नहीं हो, अपना financial advisor की सलाह लीजिएगा, खुद का भी रिसर्च कीजिएगा। अगला स्टॉक है दोस्तों मुंजाल सोवा, वन सेवेंटी रुपीज़ के आसपास का प्राइस है। फंडामेंटल्स आपको ख़राब लग सकते हैं, लेकिन इसका चार्ट स्ट्रक्चर काफ़ी इन, इंटरेस्टिंग है। वैसे दोस्तों जनवरी इलेवन को, इलेवन जनवरी को आपके सामने रखा गया था जब इसका प्राइस था वन सिक्सटी सिक्स रुपीज़ और अभी इसका प्राइस क्या है वन सेवेंटी है, तो ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ा है मेरे हिसाब से। वन सिक्सटी सिक्स वाला स्टॉक बीच में 200 के पार निकला था, तो हाँ सिक्सटी रुपीज़ की इसने रैली दिखाई थी हमारे यहाँ चार्ट पब्लिश करने के बाद में। अभी आप ऐसा सोच रहे होंगे कि दोनों टेलीग्राम चैनल ही ज्वाइन कर लिए तो फिर वीडियो देखने का कोई सेंस नहीं बनेगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर कुछ मैं एक्सक्लूसिव कंटेंट आपके लिए रखता ही हूँ, वीडियोज़ में मैं अच्छे से समझा सकता हूँ। तो मुंजाल सोवा की बात करते तो आपके सामने है दोस्तों, इसका भी जो चार्ट स्ट्रक्चर है 300 से ये स्टॉक गिरते गिरते आपके सामने दोस्तों 60 रुपीज़ पर आ चुका था। ऑलमोस्ट आप देखिए 70 परसेंटेज के आसपास का करेक्शन, 60 परसेंटेज जो भी है, और उसके बाद में एक रिवाइवल का चांस लेता है स्टॉक, धीरे धीरे करके मल्टीपल अटेम्प्ट दिखाता है वन सिक्सटी फाइव रुपीज़ के लेवल को क्रॉस करने का। लेकिन वो कब होता है दोस्तों, एक बार हुआ था दो, दोस्तों जब मैंने आपके सामने ये चार्ट स्ट्रक्चर रखा था, बहुत तेज गति से ये जो स्टॉक है सिक्सटी रुपीज़ की बढ़त दिखाता है, उसके बाद में फिर से गिरावट है। तो ये जो वन सिक्सटी फाइव रुपीज़ का अभी तक रेजिस्टेंस था ये अभी ऑटोमेटिकली सपोर्ट का काम कर रहा है, फिफ्टी का मूविंग एवरेज भी इसको संभाल रहा है। तो ये जो स्टॉक है वन फिफ्टी रुपीज़ के नीचे क्लोज नहीं होना चाहिए, अदरवाइज इसका चार्ट स्ट्रक्चर खराब हो जाएगा। बाकी दोस्तों मजबूती अभी भी है, वॉल्यूम अभी भी ठीक ठाक है। तो ये जो यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ है तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग आया है, जिसके चलते इसमें गिरावट हुई है। तो ये जो चार्ट स्ट्रक्चर है इंटरेस्टिंग है, आप अपने रडार पर अवश्य रख सकते हैं। बढ़ते हैं दोस्तों अगले स्टॉक की तरफ। वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा मेहनत वगैरह लगती है ऐसे स्टॉक्स ढूंढने में, ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। दोस्तों मुंजाल सोवा के बाद में अगला जो स्टॉक है, शेयर का नाम है एच जी हाँ दोस्तों, एचसीसी में अगर आप देखेंगे तो चौंक जाने वाले हैं, प्लेजिंग की मात्रा काफ़ी ज़्यादा बड़ी है। लेकिन अच्छी बात क्या है दोस्तों, ये जो स्टॉक है पीएसयू है और पीएसयू स्टॉक अभी एक अच्छी सी रैली दिख रही है सभी के सभी पीएसयू स्टॉक में। तो फंडामेंटल्स आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। बाकी दोस्तों इसका जो 52 वीक हाई है फोर्टी वन रुपीज़ का अभी मौजूदा प्राइस है और फोर्टी सिक्स रुपीज़ का 52 वीक हाई जोन है। बाकी दोस्तों टेक्निकल चार्ट स्ट्रक्चर आपके सामने है। एक समय पर वन ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा था 2007 में और उसके बाद में गिरता गिरता ये जो स्टॉक है फोर रुपीज़ पर आ चुका था। तो आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि ऑलमोस्ट 90 टू 95 परसेंटेज का करेक्शन और उसके बाद में रिवाइव होता है दोस्तों 2023 में। आ, उस समय पर प्राइस था दोस्तों 24 रुपीज़ और 24 रुपीज़ का जो ब्रेकआउट हुआ वो इसको यहाँ पर ले जाता है 42 रुपीज़ तक। और आप देखिए दोस्तों ये जो 42 रुपीज़ का जोन है इसको शुरुआत से परेशान कर रहा है 2013 से। तो एक बहुत ही खूबसूरत सा हिस्टोरिकल ब्रेकआउट के जोन के आसपास है, रेजिस्टेंस के आसपास है, जो कि ऑलमोस्ट 11 टू 12 इयर्स का यहाँ पर रेजिस्टेंस टूटेगा। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों इसके बाद में कितनी बड़ी और अच्छी रैली बन सकती है। इसका जो अगला रेजिस्टेंस है फिफ्टी रुपीज़ और सिक्सटी सिक्स रुपीज़ हो सकते हैं। बाकी दोस्तों ये मल्टीपल रेजिस्टेंस होने वाले हैं, हर दस दस रुपये पर इसके रेजिस्टेंस होने वाले हैं। जैसे कि दोस्तों सिक्सटी हो गया, फिर सेवेंटी, एटी, तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। बाकी दोस्तों जब तक चार्ट स्ट्रक्चर इसके ऊपर क्लोज नहीं देता है मेरे हिसाब से इसमें कुछ भी नहीं होगा। लेकिन हाँ, एक बार ये फोर्टी टू रुपीज़ के ऊपर क्लोज होता है तो अच्छी बात हो जाएगी। और वहीं पर दोस्तों नीचे में थर्टी फाइव रुपीज़ के नीचे ये क्लोज नहीं होना चाहिए। एचसीसी का टेक्निकल चार्ट स्ट्रक्चर वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट की तैयारी कर रहा है। अगला जो स्टॉक है दोस्तों, शेयर का नाम है एसीसी। एचसीसी के बाद में एसीसी two six zero nine rupees का प्राइस है और अगर आप देखेंगे इसका ऑल टाइम हाई 2800 के आसपास है। बाकी दोस्तों टेक्निकल चार्ट स्ट्रक्चर आपके आपके सामने रखा था दोस्तों फरवरी 12 को और उस समय पर प्राइस था दोस्तों 2632। तो आप देखेंगे तो कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ा है, स्टॉक इतना चला नहीं है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आपके सामने रखा था, थोड़ी छोटी मोटी रैली दिखा और उसके बाद में धड़ाम से नीचे आ गया। तो यही दोस्तों आपको समझाना चाहता हूँ कि स्टॉप लॉस अवश्य लगा के रखिए। कोई भी ट्रेड हो, आप दस हज़ार लगाते हो, दस करोड़ लगाते हो, लेकिन दोस्तों स्टॉप लॉस अपने हिसाब से, अपने रिस्क के एपिटाइट के हिसाब से लगाना ही चाहिए। कुछ लोग होते हैं दोस्तों वो स्टॉप लॉस बिना ही काम करते हैं, तो ऐसा हो जाता है कभी-कभी एचसीसी जैसा स्टॉक उनके हाथ से चढ़ जाता है। और आप देख ही सकते हैं वन ट्वेंटी रुपीज़ वाला स्टॉक, क्योंकि यहाँ पर तो किसी ना किसी ने बाई किया ही होगा, ट्रांजेक्शन हुए होंगे तभी जा करके इसका वन वन नाइन का प्राइस हुआ। और आप समझिए दोस्तों वन वन नाइन का जो प्राइस है फोर रुपीज़ का लो है। एवरेज करते करते भी आप देखें सिक्सटी सेवेंटी रुपीज़ के आसपास भी उनका एवरेज प्राइस आता है। तो इतने सालों, दस ग्यारह सालों के बाद भी अभी भी उसमें ट्वेंटी रुपीज़ का गैप दिख रहा होगा। तो यही दोस्तों मैं आपको समझाना चाहता हूं कि एवरेज आउट तो करना ही नहीं है और स्टॉप लॉस लगा के रखिए, छोटा सा चलेगा।
आपके स्टॉप लॉस को हिट करने के बाद में अगर स्टॉक ऊपर उठता है तो अच्छी बात है, फिर से आप री एंटर कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों ऐसे कुछ स्टॉक्स होते हैं जो कि धड़ाम से गिरते हैं और कभी भी उठ नहीं पाते हैं और उठते उठते दोस्तों बहुत लंबा टाइम हो जाता है, तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी आता है। तो ये सारी बातें अवश्य आप सीखना चाहेंगे, समझना चाहेंगे तो आप हमारा स्विंग ट्रेडिंग का कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। और भी बहुत सारे कोर्सेज हैं, ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारी टीम को telegram पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों बात रही एसीसी की, तो हाँ बहुत ही अच्छे चार्ट स्ट्रक्चर दिख रहा है। लास्ट टाइम जो रिजेक्ट हुआ था ब्रेकआउट, फिर से उस लेवल पर आ चुका है। और यहाँ पर आप देखिए इसका जो लोअर पॉइंट है 1600 के आसपास है, तो थाउजेंड रुपीज़ का तो गैप मुझे ऐसे ही चार्ट पर दिख रहा है। और आप देखिए दोस्तों यहाँ पर थोड़ा जूम करता हूँ तो यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन का भी ब्रेकआउट नज़र आ जाएगा। नीचे में वॉल्यूम है, वॉल्यूम भी ठीक ठाक है। और इस यहाँ पर दोस्तों अच्छी बात क्या है, जो 2500 का एक साइकोलॉजिकल बैरियर है उसके ऊपर स्टॉक ने क्लोज भी दिया है, तो जो कि अच्छी बात है। अगला जो स्टॉक है दोस्तों पारस डिफेंस। अभी तक हमने जितने भी पाँच छः चार्ट स्ट्रक्चर देखे उसमें से दोस्तों बहुत ही खूबसूरत इसका चार्ट पैटर्न लग रहा है। एट सिक्सटी रुपीज़ का प्राइस है और एट एटी सेवन रुपीज़ का हाई है। अभी हाल फिलहाल में ही आईपीओ आया हुआ था और आप देखिए दोस्तों 2021 में इसका आईपीओ आया हुआ था, उस समय पर प्राइस था दोस्तों फोर फिफ्टी, फोर फिफ्टी से सीधा ये 1250 तक पहुंचता है, मतलब कि ऑलमोस्ट थ्री एक्स होता है स्टॉक। और उसके बाद में जो गिरावट आती है, गिरावट आते ही दोस्तों आप देखिए 1250 वाला स्टॉक फिर से जहां पर इसका आईपीओ का प्राइस था 450 के आसपास ये स्टॉक आ जाता है। और उसके बाद में भी स्टॉक रुकता नहीं है, धीरे धीरे कोशिश करता है और समहाउ दोस्तों 450 के आसपास ब्रेकआउट दिया था। शायद मैंने हमारे स्टूडेंट के साथ में इसको लर्निंग पर्पस के लिए शेयर किया था। और आप देखिए दोस्तों 450 वाला स्टॉक सीधा अभी जो इसका प्राइस चल रहा है 800 के आसपास तक रैली दिखाता है, फिर से नीचे आता है, फिर से दोस्तों वही जोन इसको बार बार परेशान कर रहा है। कितनी बार, ऑलमोस्ट 1 2 3 4 5 और पांचवी बार जाकर के अभी ब्रेकआउट आया है। 50 का मूविंग एवरेज नज़दीक है तो ज़्यादा टेंशन की बात भी नहीं है। और 800 का साइकोलॉजिकल बैरियर भी क्रॉस किया है 820 का, तो इसके नीचे अभी क्लोज नहीं होना चाहिए। और नीचे में वॉल्यूम भी आप देख सकते हैं, बहुत तगड़े वॉल्यूम के साथ में क्लोजिंग आया है। तो ये चार्ट स्ट्रक्चर आप अपनी रडार पर रख सकते हैं। इसके अगले रेजिस्टेंस जोन होंगे दोस्तों थाउजेंड रुपीज़, ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़, या फिर आप हर एक हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ के रेजिस्टेंस को पकड़ सकते हैं। और आज की स्टूडियो का जो अंतिम स्टॉक है, स्टॉक नहीं है बेसिकली, यहाँ पर एक इंडेक्स है, बहुत ही अच्छा सा इंडेक्स है जिसका नाम है निफ्टी ऑयल एंड गैस। इसका चार्ट स्ट्रक्चर मैं आपको दिखाना चाहूँगा। उसके पहले दोस्तों इसका कॉन्स्टिट्यूशन है, मतलब कि वेटेज है। आ, ये जो इंडेक्स बना है ये कुछ स्टॉक्स के चलते बना है, जिसमें रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का इकतीस परसेंटेज है, ओ एन जी सी है, आई ओ सी है, बी पी सी एल है, गेल है, एच, एच पी सी एल है, Adani total gas, Petronet L N G, oil India और आई जी एल। तो ये सारे जितने भी स्टॉक्स हैं वो मिला करके दोस्तों ये इंडेक्स बना है जिसका नाम है निफ्टी ऑयल एंड गैस। अभी दोस्तों मैंने चेक किया है जब तक मैं देख सकता था, इसका कोई भी ई टी एफ नहीं है, ना ही दोस्तों इसको हम ट्रेड कर सकते हैं। जैसे कि निफ्टी 50 फ्यूचर में हम ट्रेड करते हैं वैसे इसको ट्रेड नहीं किया जा सकता।
लेकिन दोस्तों चार्ट स्ट्रक्चर काफ़ी इंटरेस्टिंग इसका लग रहा है। तो आप देखेंगे दोस्तों तो 7400 से इसकी रैली की शुरुआत हुई थी और अभी भी दोस्तों ये जो स्टॉक है इंडेक्स से माफ़ी जाएंगे, रैली दिखाई रहा है। तो मतलब फोर फिफ्टी, मैं, फोर्टी फाइव हंड्रेड पॉइंट्स बढ़ने के बाद में एक अच्छा सा ब्रेकआउट है और ये भी ब्रेकआउट दोस्तों ऑल टाइम हाई का है। यहाँ पर क्रॉस हो जाता लेकिन हो नहीं पाया, तो यहाँ पर एक छोटा सा कप पैटर्न भी बना है। ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ के ऊपर क्लोज होता तो अच्छी बात होती, लेकिन वो समहाउ पॉसिबल नहीं हुआ है। तो अगले हफ्ते दोस्तों इसको आप अवश्य ट्रैक करिए, अपने रडार पर रखिए। नीचे में दोस्तों इलेवन हंड्रेड सिक्स, इलेवन सिक्स हंड्रेड के नीचे अगर ये क्लोज हो जाता है तो इसका चार्ट स्ट्रक्चर वीक हो जाएगा और उस सिनारियो में दोस्तों ये सारे जो स्टॉक्स हैं आप अपने लिस्ट से हटा दीजिएगा। लेकिन जब तक ये यहाँ पर ट्रेड कर रहा है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ के ऊपर जाता है तो ये सारे स्टॉक्स आप अपने हिसाब से चेक कीजिएगा, मोमेंटम अच्छा बन सकता है क्योंकि ये स्टॉक्स चलेंगे तभी दोस्तों ये वाला इंडेक्स चलने वाला है, या इंडेक्स चलेगा तो ये सारे स्टॉक्स चलेंगे। तो आप अपने सुविधा के अनुसार दोस्तों ये सारे स्टॉक्स चेक कर लीजिएगा, क्योंकि जब जब दोस्तों इंडेक्स, आप समझिए इंडेक्स फाइव परसेंटेज बढ़ता है तो कोई भी स्टॉक होता है वो फिफ्टीन टू फिफ्टी परसेंटेज जितना बढ़ सकता है, जैसे जैसे इसका जो वेटेज है उसके अकॉर्डिंग। तो देखिएगा ज़रूर, काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाला है आगे वाला बाजार। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपने लाइक भी कर दिया होगा। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, टेक केयर, बाय, आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद। और कहना चाहूँगा दोस्तों ये किसी भी प्रकार की कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ लर्निंग पर्पज़ के लिए ही सारे स्टॉक्स यहाँ पर मैं डिस्कस कर रहा हूँ। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, टेक केयर, बाय।